बप्पा आने वाले हैं और उनके प्रसाद के लिए मैं मोदक की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर ना करूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता। Guys, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। वीडियो में आप मेरे साथ बने रहिएगा। आज मैं आप सभी के साथ rasmalai modak की रेसिपी शेयर करूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ले रहे हैं ये 200 ग्राम पनीर है। ये पनीर जो पानी में आप रख देते हैं इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए, तो वो नहीं होना चाहिए। इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप पैकेट वाला ये पनीर ले लीजिए या फिर ताज़ा आपको पनीर मार्केट में हलवाई के पास मिल जाए तो वही ले लीजिए। 200 ग्राम पनीर लेकर इसके हमें छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं, क्योंकि हमें इसे फाइनली मिक्सर जार में ही काटना है। पनीर की क्वांटिटी जितनी ली है उसी हिसाब से मैं इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी, तो आप पनीर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। तो चलिए इसे एक छोटी प्लेट में रख देते हैं। और अब आप देख लीजिए पनीर हमारा कितना सॉफ्ट है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह का ही आपका भी पनीर होना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अब मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप शक्कर ले रही हूँ, इसका हमें पाउडर बनाना है। सिंपल बस आप मिक्सर जार जार में डालकर इसे पीस लीजिए। ये अगर चम्मच से मापा जाए तो ये चार चम्मच के लगभग होगा। तो इसे हम एक छोटे कटोरे में निकाल लेंगे। अब फिर से मैं यहाँ पर जार ले रही हूँ और इस टाइम मैंने जार बड़ा वाला लिया है क्योंकि छोटे जार में पनीर नहीं आ रहा था। इसका ढक्कन लगाकर हमें एकदम बारीकी से पीस लेना है। ये सॉफ्ट हो जाएगा और चिकना सा भी हो जाएगा। ये देखिए, इसे पीसने में आपको तीन से चार मिनट लग जाएगी। अगर ये इस तरह से नहीं पिस रहा है तो आप क्या करिए कि दो चम्मच इसमें नॉर्मल दूध डालकर पीस लीजिए। कोशिश करिएगा कि इसमें दूध आपको डालने की ज़रूरत ना पड़े। मिक्सर जार को चार से पाँच मिनट चलाएँगे तो ये पनीर इस तरह का हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पर ली है कढ़ाई और इसको गैस पर रख दिया है और इसमें पिसा हुआ पनीर डाल दिया है। एक चम्मच मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है और बस पनीर और घी को हमें मिलाते हुए, स्पैचुला चलाते हुए तीन से चार मिनट एकदम गैस का फ्लेम लो पर करते हुए भून लेना है। पनीर कच्चा नहीं रहना चाहिए। अगर आपका पनीर कच्चा रह जाएगा तो आपके जो मोदक हैं जल्दी ख़राब हो जाएँगे। तो उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए आपको इसे अच्छे से भूनना होगा। पाँच मिनट तो इसे भूनने में लग ही जाएगी। ये आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हमारा पनीर पिस करके हो गया है। स्पैचुला में आपको दिख रहा होगा। तो चलिए इसी तरह से ही मैं इसे चार से पाँच मिनट भून लेती हूँ। इस इसे आपको छोड़कर नहीं जाना है, कंटिन्यू इस तरह से जैसे मैं चला रही हूँ इसी तरह से ही चला लेना है। और ये देखिए थोड़ी देर बाद ही ये इस तरह का दिखने लगेगा, पैन को छोड़ देगा। तो इसी स्टेज पर मैं इसमें आधा कप डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। इससे हमारे मोदक और भी क्रीमी और मावा जैसे बनकर रेडी होंगे। और जो हमने शक्कर पीस के रखी थी बस वही डाल देंगे, पूरी एक बार में ही इसमें डाल देंगे।
जितना पनीर लिया है उसकी क्वांटिटी के हिसाब से लगभग चार चम्मच आप इसमें शक्कर का पाउडर भी डाल सकते हैं, मिश्री का पाउडर भी आप ले सकते हैं इसमें। और बस फिर से आप स्पैचुला चलाइए। जैसे ही आप इसमें शक्कर का पाउडर डालेंगे ये थोड़ा थोड़ा पतला होना शुरू कर देगा। शुरू शुरू में लगेगा आपको कि इसको हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप इसे चलाएंगे तो सारी चीज़ें एक दूसरे में मिलती जाएंगी और ये एक, एक डो जैसा बन करके रेडी होगा। यहाँ पर भी आपको चार से पाँच मिनट इसे भूनने में लग जाएगी। गैस का फ्लेम एकदम लो पर रखिए, हाई पर मत रखिएगा और कंटिन्यू चलाइएगा। अगर आप इसको छोड़ करके जाएंगे तो क्या होगा, नीचे से ये चल जाएगा कढ़ाई के तले में। और कोशिश करिए कि आप नॉन स्टिक ये जो कढ़ाई है वही लें, इसमें ये आसानी से बन जाता है। इसे मैं इसे बनाना काफ़ी आसान होता है। तीन मिनट हो गई हैं और ये देखिए थोड़ा हमारा भून भी गया है। मैं इसमें थोड़ा सा केवड़े का फ्लेवर डाल रही हूँ। आधा चम्मच के लगभग ये मैं केवड़ा एसेंस ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पर इलायची पाउडर भी ले सकते हैं आधा चम्मच। इसी स्टेज पर आप डाल दीजिए। और अब आप देख सकते हैं कि स्पैचुला में बिल्कुल भी ये चिपक नहीं रहा है, कढ़ाई में भी नहीं चिपक रहा है और सारी चीज़ें एक दूसरे में हिल मिल गई हैं। डो जैसा ये बन करके रेडी हुआ है। बस आप एक बार इसे देख लीजिए, इसकी कंसिस्टेंसी कितनी परफेक्ट है। कढ़ाई में ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, एकदम चिकना, इसमें चमक सी आ गई है। तो बस इसी तरह का ये डो हमको चाहिए। गैस को कर देंगे बंद। अब मैं ले रही हूँ एक बड़ी थाली और जिससे कि ये ठंडा जल्दी हो जाएगा। बड़ा बर्तन ले लीजिए। अभी ये आपको थोड़ा पतला सा दिख रहा होगा, जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा, तो टेंशन मत लीजिएगा। इस तरह से स्पैचुला से इसे दबा देंगे, इससे जल्दी ये ठंडा हो जाता है। और अब इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देना है। तो चलिए अभी यहाँ पर बीस मिनट हो गई हैं, ये अच्छे से ठंडा भी हो गया है हमारे मोदक का डो। अब हम हाथ की हथेलियों से और उंगलियों से इसे अच्छे से मसाज देंगे। ये पनीर हमने इसमें इस्तेमाल किया, इसलिए इसको मसाज देना बहुत ज़रूरी है, इसे चिकना करना है। इस तरह से आप रसमलाई लड्डू भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं, खुशबू भी काफ़ी अच्छी आती है। तो बप्पा के लिए आज हम इनसे ही मोदक बनाकर तैयार करेंगे। चलिए इसे भी अच्छे से डो जैसा बनाकर तैयार कर लेती हूँ। जैसे जैसे आप इसको इस तरह से हथेलियों से घिसते जाएंगे वैसे वैसे ये चिकना हो जाएगा और डो फॉर्म में आने लगेगा, यानी आपको इसे इकट्ठा जैसा कर लेना है। तीन से चार मिनट आपको इसमें लग ही जाएगी। कोई भी रेसिपी आप बना रहे हैं तो दस से पंद्रह मिनट लग ही जाती है। मैं बिल्कुल क्वांटिटी के हिसाब से बताती हूँ, जिससे कि आप भी इसे घर पर बना सकते हैं। क्वांटिटी और परफेक्ट कढ़ाई में आपको कितना टाइम देना है, मसाज करने में, इसको चिकना करने में कितना टाइम देना है। और ये देखिए डो हमारा बनकर रेडी हो गया है।
मोदक के लिए। अब मैं यहाँ पर हाथ को साफ़ कर लूँगी। ये मेरे पास मोदक का मोल्ड रखा हुआ है, इसमें हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे, क्योंकि हम बप्पा के भोग के लिए बना बना रहे हैं तो इसमें देसी घी लगा देंगे। थोड़ा अच्छे से ही लगाइएगा। अब मैं गार्निश के लिए पिस्ता मैंने कटे हुए ले लिए हैं, थोड़े से मैं रोज़ पेटल्स इसमें डाल रही हूँ। देखने में हमारे मोदक काफ़ी सुंदर लगेंगे। तो आप मुझे बताइए कि आपने कभी इस तरह से ये मोदक बनाकर इंजॉय किए हैं? अगर नहीं किए हैं तो इस बार ज़रूर करिएगा। यहाँ पर रोज़ पेटल्स थोड़े लगा दिए हैं, उसके नीचे ही मैंने यहाँ पर कटे हुए पिस्ते भी लगा दिए हैं। दोनों साइड में अच्छे से हमको मोदक का जो डो है वो भर देना है। खूब सारा भरिएगा, क्योंकि जैसे ही हम इसको दबाएंगे एक्स्ट्रा जो हमारा यहाँ मोदक का जो पेस्ट है वो निकल जाएगा। तो सभी तरफ अच्छे से बनाइएगा। आपके पास दूसरा कोई मोदक का मोल्ड है तो आप वो भी ले सकते हैं और इसे अच्छे से प्रेस करिए। ये देखिए, नीचे से उंगलियों से दबाते जाइए और किनारे से जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट है वो निकालते जाइए। ये देखिए, नीचे से भी अच्छे से उंगली से आपको इसे सेट करना है और दबाकर इसे अब हमको क्या करना है, साइड को खोलना है। आसानी से ये बन जाते हैं, कम सामान में बनते हैं, देखने में काफ़ी सुंदर होते हैं। और ये लीजिए, हमारा ये मोदक बन करके रेडी हो गया। लग रहा है ना कितना सुंदर। ये देखिए, rasmalai modak की बात ही अलग है। आप इस बार इस तरह से गणपति बप्पा के लिए घर पर ही ये rasmalai modak बना करके तैयार करिएगा। ये देखिए, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है, टेम्पटिंग है। और बस गणपति बप्पा तो आपसे अगर आपने ये rasmalai modak बनाया है तो वो खुश होने वाले हैं। तो चलिए इसी तरह से ही मैं ये दूसरी मोदक भी बना करके आपको दिखा देती हूँ। मैंने आप सभी के साथ कई तरह के मोदक की रेसिपी शेयर की है। उकाड़ी से जो मोदक आते हैं चावल के आटे के, उसकी भी की है, पान मोदक की भी रेसिपी शेयर की है, मावा मोदक की भी की है और सूजी मोदक की भी रेसिपी शेयर करी हुई है। तो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उसकी लिंक आपको दे दूँगी या फिर चैनल पर वो अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से ही हम मैंने यहाँ पर थोड़े से रोज़ पेटल्स लगा दिए हैं और उसके नीचे ही यह पिस्ता कटा हुआ डाल दिया है और इसमें मोदक के जो बैटर है वो लगा देंगे। खूब सारा लगाइए सभी तरफ से, जिससे कि मोदक का शेप परफेक्ट आएगा। तो चलिए इसे इस तरह से ही दबा देते हैं। ये देखिए, एक्स्ट्रा पार्ट इसमें अपने आप ही निकल जाता है, इसलिए मैंने बोला है कि इसके सारे एजेस में अच्छे से आपको बैटर को भरना है। नीचे से भी आपको प्रेस करना है उंगली से और सेट करना है। ये देखिए, तो चलिए इसी तरह से बातों ही बातों में दूसरा मोदक भी बन करके रेडी हो गया है।
अब इसे खोल करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, देखने में सुंदर है, खाने में टेस्टी है। तो बस इस बार आप इस तरह से rasmalai modak बना करके बप्पा का भोग लगाइए, आशीर्वाद लीजिए। तो इसी तरह से ही मैं ये सारे मोदक बनाकर तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, अगर आपके पास रोज़ पेटल्स नहीं है तो आप उसके बिना भी ये बना सकते हैं। ये मैंने गार्निश के लिए इसमें रोज़ पेटल्स डाल दी है। और ये लीजिए, जो हमने 200 ग्राम पनीर लिया था जिसमें 20 मोदक के लगभग हमारे बन करके रेडी हो गए हैं। तो I hope आप सभी को आज के मेरे ये rasmalai modak की रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलूँगी आप सभी से एक नई और यूनिक रेसिपी के साथ। और मुझे कमेंट्स में गणपति बप्पा लिखना ना भूलें। गणपति बप्पा मोरया।